नमस्कार दोस्तो 21 जन्वरी का दिन है और 21 जन्वरी को एक फिर से मैं विकास प्रोपेंड और ग्रेनाइट लिमिटेट का एक अपडेट एक आसा अपडेट आपके साथ शेयर करूंगा विता हंडेट परसेंट जन्वीन कंटेंड आपके सामने प्रेजेंट करने के बाद बात करूंगा यह बहुत बड़ी अपडेट है इस स्टॉक के लिए और मैंने तो पिछले कई वीडियो से ही कहा है कि इस स्टॉक पे एक इन्वेस्टमेंट बनता है क्योंकि बहुत ही लोग प्र बटियो पर सेर करूंगा वीडियो पूरा देखने की कोसिस किजिएगा इस वीडियो पर मैं अभी स्टॉक के सीज़ से स्टाट करूंगा बेखिए पिछले 10 सालों में 7.52 का इसने सी आजयार दिया है लेकिन इसके बाद आप किसी भी टाइम फ्रेम पर देखिए पांच सा चार्ट आपके समने प्रेजेंट करूंगा तब आपको समझ में आएगा यह एक साल का चार्ट है यह स्टॉक 17 रुपिय का हाई बनाया था और नीचे आया यहां पर देखिए जो इस स्टॉक ने कमाल किया है वह 2018 से स्टॉक पर एक रैली आई है बाकी इधर यह साथ रुपै का दोर स्टार्ट हुआ यह तीन रुपिय पर आ गया था और उसके बाद फिर से एक अच्छी जर्नी हम लोगों देखने को मिल रहा है एक डिप मिला था जहां पर अगर किसी ने बाई किया होगा तो अच्छी बात है जो कि आपको मैं अभी दिखा रहा हूं यह सायद इसी महने के जनवरी में ही यह मिला था देखिए तीन जनवरी को इस स्टॉक में एक डिप आई थी अगर किसी ने बाई किया हूँ तो बहुत अच्छा नहीं तो यह स्टॉक अभी आपको बाई करने नहीं मिलेगा चलिए मैं चलता हूँ अपडेट पे आप अपडेट देखके बहुत खुस हो जाएंगे अपडेट पे मैं लिए चलता हूँ मैं अल्रेडी डाउनलेट करके रखा हूँ इस फाइल को तो मैं अभी इसे ओपन करूंगा और आपके सामने प्रेजेंट करूंगा एक मिनिट यह ओपन हो रहा यह एक्सल फे जी हां यह देखिए यह अपलो आपको अपडेट के साथ रूबरू किक कर आया जाता है स्टॉक का चार्ट लगा के और डिसकसन करना उतना अच्छा मुझे नहीं लगता बाकि आपको क्या लगता आप जरूर एक बर कमेंट करके बताएगा देखिए यह 161 2020 यानि की तीन दिन पहले का यह अपडेट है य और यह प्रूब करता है जो दोती यह दिनक चैक colo अफाइल ठीक्य क्लेवाव कर सब्सक्राइब का्या था ठीक है नहुजह लगता है कि इसकी युइन्प रेडिंग नहीं चेहां सब्मीट किया ठीक है कर रवे इसकी कॉंफेरेंस हुई थी और अगर आप इसके होल्डर्स हैं वह किस बैसिस पे तो कपार्दा माइन सेंड और जोदपूर फॉर डिसकेशन फॉर्ट प्रोस्पेक्टिव वर्किंग एंटेंडिंग दो कोश्चें एंसर यह इस्पेसिली हमारे जैसे होल्डर्स के लिए ही बुलाया गया था कॉंफेरेंस 11 और 12 तरीक को और अगर आप इसके शेयर होल्डर्स हैं तो आपके पास भी यह मेल आया था मेल आया होगा मुझे भी आया था मैं परसनली इसे स्टॉक पे थोड़ी सी पोजिशन रखता हूं मैं यह डिस्क्लिमर देना चाहता हूं कि मैं आ आपको बोल देता हूं पहले मैंने इस पर होल्डिंग से रखी है आप क्या करेंगे आपको यह अपडेट देखने के बाद तई करना ठीक है देखिए 11 और 12 तरीक को कहां कहां से इंवेस्टर्स आये हैं इसे विजीट करने के लिए पहला पॉइंट देखिए that your company on demand of a shareholders organized as shareholders conference 11 and 12 January 2020 above as many as 177 75 shareholders attended the conference who came from far and near like Australia, Dubai, USA and from Indian States of Kerala, Tamil Nadu, अंदर परदेश, MP, पंजाब, हरियाना, महारस्टा, गुजरात, West Bengal, बिहार, देली, राजिस्तान as well इतने जगाओं से लोग गये हैं आपके भी mail पर यह mail आया था आपने अगर नहीं देखा है तो यह आपकी तरब से problem है company ने पूरा organized किया था with आपका stay almost आपके खाने का भी विवस्ता था सारी चीजों का सिर्फ आपको mail करना था कि मैं आ रहा हूं बस इसके बाद यह booking होती यह इस mail पर लिखा गया था ठीक है आप इसे comment करके हमें बताएगा कितने लोगों को यह mail मिला था opportunity to chat and the prognosticated the prospective business opportunity with the foreign participants and the top management of the company had discussed various issues of the जोद पर ठीक है तो यह जो दो प्लांट्स के बारे में discussion थी ग्यारा बारा को रखी गए एक सुपच्छतर और शेयर होल्डर्स वहां पर पहुंचे थे अभी बात करते हैं कि आगे इसमें क्या हो रहा है यह देखा जाए तो देर्द शेयर होल्डर्स आपक्वेरिस फूल के ख natuur खारे में क्या इसमें वीनट पर खारे में होडोन अप्र फी जर वे ऑन साफूमा ट्रीक हो बात करते हूं तो करते हूं वैर साह जोनश्स वहाम स्स्क्छत और ब Peakav फ्यारन अख्या तो गू? ट्यार साह और टू एंटी टू ट्रिलियन क्यों फीड पोटेंशियल और स्काबेट फॉर दे नेक्स्ट फॉर्टी फाइव यह यह बहुत बड़ी खबर है बहुत बड़ा मतलब पॉइंट है कि 75 तर सॉरी 745 यह तक यह जो इनको मिला है यह ग्रेनाइट यहां पर इस बैसीन पर वह ल लगशभग 45 सानु तक चलने वाला मतलब उनको वह जो चीज जो मायंस पर अप मेंस स्य जो निकल निकलती है वह लगवग वह 45 सालों तक खत्म नहीं होने वाली एक आपको वह रॉक मिली है जो जिससे वह प्रोपेंड निकाला जाएगा ठीक है बेसिकली मुझे भी इस चीज का आइडिया ने क्योंकि हम खुदी माइन्स के रिलेश्टर रिलेटेड बहुत सारी आइडियाज तो किसी को भी नहीं हो होगा तो इस मतलब स्टेटमेंट से यहीं पता चलता है कि नेक्स्ट 45 एस तक यह प्लांट चल सकता है यह मैंस चल सकता है आसा उन लोगों ने अनुमान लगाया यह डिसकाशन हुआ पहला दूसरा अधर्ट दा मैनेजमेंट आप यूर कंपनी एक्स्प्रेंट द वार्कि करोड डॉमस्टिक ओर्डर्स इनको मिले है बावन करोड का ऐसा है इनकी मतलब इनको पर लग रहा है कि 40-42 या 45-50 के आसपास में इनको प्रॉफिट इसबार होना चाहिए ठीक है और यह फाइट ट्वेंटी और ट्वेंटीवन ठीक है 31 माच 2020 में ऑनली ग्रेनाइट ब्लो या 2020-21 तक का जो टार्गेट है या फिर इनको जो एक्सपेक्टेट किया जा रहा सेल्स वह पानसो बारह से पानसो बीस करोड तक का सेल्स जा सकता और बॉटम लाइन में 380-385 करोड जा सकता तो आप समझ सकते एक्सपेक्टेट सेल्स आप दा प्रोपेंड डिपेंड्स अप्रोबल सब्सक्राइब यह प्रोटेट अप्रोड इस आप्टेंड आप यह एक्सपेक्ट किया रहा है बट यह डिपेंड करेगा एक अप्रोबल है साहिद 10 फिट का मुझे इसका कोई आईडिया नहीं है बारह महिने में यह सेल्स यहां तक भी जा सकता है असानुमान आप सोच के देखिए कि इनका सेल्स अभी क्या हो रहा और सबसे बड़ी और एक बात इन्होंने डिविडेंड पॉलिसी का यह किया है और यह डिक्लियर्ड करेंगे शेयर होल्डेस को डिविडेंड एफवाई 1920 का जो फाइनसे लिए खतम हुआ है उसी में आपको यह चीज को अच्छा देख रहे हैं स्टॉक आगे चल सकता बट कल क्या होगा स्टॉक में इसकी किसी को पता नहीं नहीं तो यह बैंक नहीं खतम होता रिलांस कॉम्निकेशन नहीं खतम होता इतने बड़ी-बड़ी कंपनियां धीरे-धीरे करके कॉलाइप कॉलाइप्स कर लिखती है कि आगे आने वाले दस सालों में यह स्टॉक बहुत आगे तक चला जाएगा मुझे असा लगता है मैं अपना व्यू रख रहा हूं अगर आपको भी अच्छा लगता तो डेफिनेट्ली स्टॉक पर बने रिकमेंडेशन मैं नहीं दूंगा मेरी देने की कोई प इस्ट्मेंट करके मैं बैठना चाहूंगा पसंद करूंगा चलिए वीडियो का लगा वीडियो का कंटेंड कैसा लगा जरूर कमेंड किजिएगा मैं इस पर 200 कमेंड की एकस्पेक्टेशन्स रखता हूं अगर मुझे नहीं मिला मैं इस स्टॉक को अपडेटेड नहीं सीरत करा यह समय में आना चाहिए हमाराक Church अच्छा लग रहा है इसलिए लाइक मांग हो वसी मिलें मिलेंग से ने कुछ मिलता है ठीक है यह न आप कभी कोई चीज़ करना मैं कभी कहता हूं भी कि आप हमारे channel के description पे पहल एकाउun खोंड लीजे एकाउंस का deed दि दिया हुआ तो मैं यहीं चाहूंगा कि एक बार मुझे लाइक और कमेंट जरूर किजिएगा अगर आपको लगेगा तो तभी मैं आगे फारदर इस स्टॉक को अपडेट करूंगा तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पर तब तक के लिए बहुत बहुत धेनेवाद हमारा च